सभी को नमस्कार। जैसा कि आप सभी को विदित है कि जिला स्तरीय जी ट्वेंटी जन भागीदारी कार्यक्रम दिनांक तेरह छः दो हज़ार तेईस को प्रातः नौ बजे से सायं साढ़े चार बजे तक राजकीय कन्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय जखोली अड्डा कैथल में आयोजित किया जाएगा, जिसमें आप सभी स्वयं भाग लेंगे। इसके अतिरिक्त जिला स्तर पर आयोजित पहाड़े, बालगीत, प्रिंट रीच प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन करने वाले अध्यापकों, टॉप पर रहने वाले नब्बे बच्चों तथा आपके कार्यालय द्वारा भेजे गए शिक्षण सहायक सामग्री में अच्छा प्रदर्शन करने वाले, बेस्ट बाल रामलीला आयोजित करने वाले विद्यालयों, स्टार अध्यापकों तथा केआरपी को भी कार्यक्रम में भाग लेने हेतु निर्देशित किया गया है। आप सभी इस कार्यक्रम के हिस्सा हो और सभी को यहाँ पे प्रशस्ति पत्र से नवाजा जाएगा, जिसमें जिला कोऑर्डिनेटर सुनील दत्त शर्मा जी इसके कोऑर्डिनेटर हैं और इसके मुख्य अतिथि माननीय डीसी महोदय कैथल श्री जगदीश शर्मा जी, एसडीएम साहब संजय जी, जिला शिक्षा अधिकारी महोदय रविंद्र चौधरी जी, जिला मौलिक शिक्षा अधिकारी महोदय डॉक्टर सुभाष वर्मा जी, डीपीसी साहब सुरेंद्र आर्य जी, सभी खंड शिक्षा अधिकारी, सभी खंड सहायक संसाधन संयोजक, सभी ई अधिगम नोडल अधिकारी, सभी डीएसएस, डीएमएस और भी अन्य इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। तो आशा है यह प्रोग्राम बहुत ही अच्छा होगा और हो चुका है। इसी के ऊपर एक वीडियो बनाई जा रही है, जिसमें आप सभी इस वीडियो के माध्यम से इस पूरे प्रोग्राम की जो आयोजित हुआ ये उसमें उसको अच्छे प्रकार से देख सकेंगे, क्योंकि बहुत सारे टीचर्स हमारे या हेड्स या अन्य बच्चे वो इस कार्यक्रम का हिस्सा नहीं थे, लेकिन अब उन तक ये कैसे बात पहुँचे, कैसे ये प्रोग्राम का वो देख पाएँ, इसलिए आप सभी के लिए वीडियो तैयार की गई है। आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी और अगर वीडियो पसंद आती है तो आप अवश्य इस यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके कर सकते हैं, ताकि आपको और अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर देखने को मिले। Balbir Kashyap, खंड संसाधन संयोजक कैथल। इसी प्रकार 15 जून 2023 को राज्य स्तरीय एक प्रोग्राम करनाल में भी किया गया, जिसमें माननीय शिक्षा मंत्री आदरणीय श्री कंवरपाल गुर्जर जी इसके मुख्य अतिथि थे और इस प्रोग्राम में सभी Director elementary education, director secondary education Ansar ji, SPD महोदय भी हैं साथ में। इसके अलावा सभी डीओज हरियाणा प्रदेश, सभी डीडब्ल्यूओज, सभी खंड शिक्षा अधिकारी, डीपीसी महोदय, खंड संसाधन संयोजक, जवाहर नवोदय विद्यालय के प्रिंसिपल, डाइट प्रिंसिपल और सभी पार्टिसिपेंट टीचर्स जिनको राज्य स्तरीय पुरस्कार देने का इसमें प्रोग्राम किया गया, तो वो सभी इसमें भाग लेंगे और ये प्रोग्राम भी आप तक इसके नेक्स्ट दूसरे पार्ट में पहुंच जाएगा। आशा है ये प्रोग्राम की कुछ झलकियाँ, चाहे फ़ोटो हो, चाहे वो लेक्चर हो, चाहे वो किसी प्रकार की वीडियो रिकॉर्डिंग हो, वो भी आप तक पहुंच जाएगी। तो आशा करता हूँ ये प्रोग्राम भी आपको बहुत अच्छा लगेगा। Thank you very much, धन्यवाद। ये कुछ पंक्तियाँ आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। मैं Balbir Kashyap, खंड संसाधन संयोजक राजौंद। ये मेरी खुद की स्वरचित पंक्तियाँ हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ कदम हम भी चलेंगे, कुछ कदम तुम भी तो बढ़ाओगे, ऐसे ही हम सब मिलकर एफएलएन के कारवां को निरंतर आगे बढ़ाएंगे। हरदम आगे बढ़ते जाएंगे, कभी न हिम्मत हारेंगे, मिलेगी मंजिल हमें तभी जब मिलकर सारे जोर लगाएंगे। संपर्क फाउंडेशन और एलएलएफ से संपर्क दीदी के सपनों को संपर्क पाठशाला तक ले जाएंगे। संपर्क दीदी के एलएसआरडब्ल्यू को भी सब बच्चों तक पहुंचाना है। संदीप निर्मल और अभिषेक राणा के योगदान को भी नहीं भुलाना है। ग्लोबस के एसआरएस से ही केशव और अतुल के प्रयासों को भी इसी कड़ी का हिस्सा बनाना है। शिक्षकों को हर गुण सिखाना है, फिर हर बच्चे को डिजिटल प्रश्नोत्तरी करवाना है। एफएलएन टीम के हर मेंबर को इस मुहिम का हिस्सा बनाना है। चाहे हो वो कुलदीप मेहता या प्रमोद शर्मा, या फिर हो चाहे जिला कोऑर्डिनेटर सुनील दत्त शर्मा हो, चाहे वो जिला शिक्षा अधिकारी या फिर जिला मौलिक शिक्षा अधिकारी, या फिर हो वो खंड शिक्षा मौलिक अधिकारी, और भी है अभी इसी टीम में, वे भी इसमें दस्तक देंगे। नहीं भूलेंगे खंड शिक्षा अधिकारी या फिर खंड संसाधन संयोजक को, चाहे वो हो एसपीडी महोदय या फिर हो वो डीसी साहब और डीपीसी महोदय, चाहे वो शिक्षा निदेशक या फिर हो मौलिक निदेशक, सबका मार्गदर्शन लेते रहना है।
टीचर और मुख्य शिक्षकों को भी ये बतलाना है, प्रिंसिपल को और क्लस्टर मुखिया को भी जिम्मेवार बनाना है, माता पिता और अभिभावकों को भी हिस्सेदार बनाना है। यहीं नहीं ख़त्म हो जाएगा ये सिलसिला, ये तो यूं ही आगे बढ़ता जाएगा। कक्षा एक दो तीन को अंग्रेजी, हिंदी और मैथ्स को इस तरह से समझाना है, होगा इन्हीं से उद्धार हमारा, भविष्य को हर हाल में संवारना है। होगा ऐसे ही कल्याण हमारा, तीनों विषयों की समझ बनेगी, भविष्य में योगदान हेतु हर एक टीचर को निपुण बनाना है। एफ एल एन ने यही तो ठाना है। जब बनेगा निपुण हर बच्चा बच्चा, तो ही तो हरियाणा निपुण कहलाएगा। छोड़ेंगे ना कोई कोर कसर, अब तो ये ज़माने को बताना है। एफ एल एन की ट्रेनिंग के नाते सभी टीचर्स को जोड़ना है, सारे के पी आर के आर पी एस के माध्यम से सबको निपुण बनाना है। जी ट्वेंटी में भी हमने हरियाणा का परचम लहराना है। याद करेगा ज़माना सदियों तक, होमवर्क ऐसा बनाना है। मेगा पीटीएम करके जन भागीदारी को बढ़ाना है। अपने लक्ष्य और उद्देश्य को हर हालत में पूरा करना है। हर बच्चे को निपुण बनाना है, हर बच्चे को निपुण बनाना है। निपुण मिशन की क्रांति को ठंडा होने नहीं देना है। हर बच्चे को निपुण बनाना है, हर बच्चे को निपुण बनाना है। निपुण करते करते हरियाणा को निपुण बनाना है। जय जय निपुण मिशन, जय जय निपुण हरियाणा, जय हिंद और वंदे मातरम के निपुण हरियाणा का सपना, सब बच्चे समझे भाषा और गणना, उद्घोष को साकार रूप देना है। धन्यवाद।
संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा ध्यान है, तो घर बैठे अब सीखना भी आसान है और सिखाना भी आसान है। गणित और अंग्रेजी को घोल दो एक खेल की जुबानी, रहस्य कहानियों में घोल दो, पक्की समझ है बनानी। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है। जोड़ घटाओ गुणा भाग, मूर्त करो पाठ तो लगाए दिमाग, हैबिट्स कलर्स एनिमल्स बर्ड्स, शुरू करो विद फोनिक वर्ड्स। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा ध्यान है। राज्य पुस्तकों के सभी पाठ संपर्क स्मार्टशाला से आपके हाथ, खोलो ये ऐप पाठ के संग तो बताएगी पढ़ाने का सही ढंग। गतिविधियाँ कराओ, वर्कशीट भरवाओ, व्हाट्सएप पर फिर वही वीडियो दिखाओ, दीदी के सवाल से करो मूल्यांकन, पहेली पूछो और देखो परिवर्तन। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है। पाठ को मज़ेदार और प्रभावी बनाना है ज़रूरी, अटल समझ और मजबूत पकड़ वरना है अधूरी। शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाना है और हर बच्चे को ज़िंदगी में सफल बनाना है। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है।
शीर्षक है, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, होगी शांति चारों ओर एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। बालगीत Anil Kumar ji, government model Sanskrit primary school Songal के द्वारा तैयार किया गया है। शीर्षक है, सबने ये है ठाना। एफ एल एन सिखा के हमने निपुण भारत है बनाना। टीचर माता पिता बालका ने सबने ये है ठाना। खेल खेल में करा पढ़ाई, आनंद आवे खूब घना। टीचर गेले खुल के बोले, दूर होवे शर्माना। प्रिंट रीच क्लास बन गई, स्कूल आवे रोजाना। टीचर माता पिता बालका ने सबने ये है ठाना। हैंडमेड टीएलएम मैथ किट से करते खूब पढ़ाई, मूर्त रूप तक करे पढ़ाई, मिलता ज्ञान स्थायी। ग्रुप में बैठ के काम करें सब, प्यार के प्यार तक सीखे रहना। टीचर माता पिता बालका ने सबने ये है ठाना। आधे पौने ढाई के पहाड़े गूंज रहे हरियाणा में, बालक टीचर मेडल ल्यावे धूम मची हरियाणा में। कहे अनिल धमतान जोर लगा के नंबर वन बने हरियाणा। टीचर माता पिता बालका ने सबको ये है, सबने ये है ठाना। यह पंक्तियाँ भी Anil Kumar ji government model Sanskriti primary school Songal के द्वारा लिखी गई हैं। बाल गीत का शीर्षक है जीरो। गोल हूँ मैं गोल हूँ, कहलाती हूँ मैं जीरो। अगर मिला संख्या के पीछे लग जाऊँ, अगर किसी संख्या के पीछे लग जाऊँ तो बना देती हूँ हीरो। आगे लगाने से घटे ना मान, पीछे लगाने से बढ़ाती मान। मुझे घटाने से ना घटे मान और ना ही जोड़ने से बढ़े मान।
हमें भाग ना कर सके कोई और ना ही किसी को भाग कर सके, चाहे लाख हो या करोड़ या फिर हीरो, उसे गुणा करे तो बना देती हूँ जीरो। यह बाल गीत Ashok Kumar PRT GPS Prabodh के द्वारा तैयार किया गया है। वो हरियाणा ने आगे बढ़ाने, भारत ने विश्व गुरु गुरु बनाने न, बालका ने निपुण बनाने न ये मास्टर संकल्प ठा रहे सै। खेल खेल में करावा पढ़ाई, कान खोल लो सुनो बहन और भाई, गणितीय व भाषा कौशल ज्ञान बढ़ाने न, वैज्ञानिक समझ बनाने न, बालका ने निपुण बनाने न ये मास्टर बीड़ा ठा रहे सै। स्कूल स्कूल सहायक सामग्री पहुंचाई, ऑनलाइन भी करा रहे पढ़ाई, समझाण की सही विधि अपनाने न, शिक्षण संवर्धन कराने न, मनोवैज्ञानिक समझ बनाने न विभाग एफएलएन ट्रेनिंग करा रहे सै। एक दिन ऐसा आवेगा सबने जिसा आवेगा, भारत विश्व गुरु बन जाएगा, बालका ने निपुण बनाने न ये मास्टर संकल्प ठा रहे सै। ये बाल गीत Bishan Lal ji head teacher government model Sanskriti primary school Serda के द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है स्वर का ज्ञान। आओ बच्चों लो तुम जान, सीखेंगे हम स्वर का ज्ञान, ऐसे अनार खाने को आसे आगे आओ तुम, इसे इरादा मन में बनाकर इसे इनाम पाओ तुम। बिल्कुल न घबराओ तुम, रखो सदा गुरु का मान, आओ बच्चों लो तुम जान। उसे उजाला करके तुम उसे ऊर्जा बारे जानो, ऋषि ऋषि को शीश नवाकर ऐसे एकता को पहचानो। ऐसे ऐनक लगाकर भाई बढ़ा लो चेहरे की तुम शान, आओ बच्चों लो तुम जान। ओसे ओखली ओसे औरत, कूट लिया अनाज ये सारा, अंग से अंगूर खाया हमने मीठा लगा कभी वो खारा। अंग से ऐसे प्रातः उठकर सारे स्कूल में ले गए विद्यादान, आओ बच्चों लो तुम जान। ये बाल गीत Iqbal Kaur ji government model Sanskrit primary school Gula के द्वारा तैयार की गई है, जिसका शीर्षक है मेरी कक्षा। मेरी कक्षा सबसे न्यारी, मुझको लगती बहुत प्यारी, कक्षा में हमने ये जाना, समय पर स्कूल में आना। पढ़ने से पहले प्रभु ध्यान, ध्यान बढ़ाए हमारा ज्ञान, टीचर हमको खूब पढ़ाए, कैसे पढ़ना ये सिखलाए। मैं हूँ एक नन्ही परी, कक्षा मेरी टीएलएम से भरी, प्रिंट रीच के तहत हुआ काम, टीएलएम ने डाल दी कक्षा में जान। एक्टिविटीज से पढ़ना सीखना, सीखा, यही पढ़ने का सही तरीका, इससे पढ़ाई हो आसान, समझ में आया सारा ज्ञान। मिड डे मील रिसेस में खाएं, खाना खाकर खेलने जाएं, तरह तरह के खेल खेलें, खेल खेल में बढ़ता मेल। बन गई मेरी कई सहेलियां, हल करनी अब मुझे पहेलियां, कक्षा ने हम हमारी ज़िंदगी संवारी, तभी है कक्षा मेरी न्यारी, तभी है कक्षा मेरी न्यारी। ये बाल गीता, बाल कविता भी Iqbal Kaur government model Sanskrit primary school Gula के द्वारा तैयार की गई है। सबसे पहले आलू के बारे में बताया गया। मेरा नाम आलू राम, बड़े बड़े हैं मेरे काम, सिर है गंजा भूरा गाल, खाओ मुझको दिन और रात, सबके हा साथ मेल कराऊं, हर सब्जी का सब्जी का स्वाद बढ़ाऊं, ऐसा है मेरा किरदार, तभी बना मैं सब्जियों का सरदार। टमाटर, कैसा मैं टमाटर लाल, फूले हुए हैं मेरे गाल, हरे उगे हैं सर पर बाल, मस्त चला मैं अपनी चाल, सुनाओ तुम्हारा क्या है हाल। ये पंक्तियाँ Iqbal Kaur ji, JBT teacher, government model Sanskrit primary school Gula के द्वारा तैयार की गई हैं, जिसका शीर्षक है तू तू मैं मैं। बैंगन भिंडी की हुई लड़ाई, गाजर ने थी बात बढ़ाई, भिंडी बोली काला तेरा कुर्ता, लोग बना रहे तेरा भुर्ता। बैंगन बोला ए अकड़ी भिंडी, चल चल तू अपनी पगडंडी, कहीं तू मेरे नीचे न आ जाए, तेरा ही न भुर्ता बन जाए। ये पंक्तियाँ Iqbal Kaur ji, JBT government model Sanskrit primary school Gula के द्वारा रची गई हैं, जिसका शीर्षक है पिंजरे में बंद तोता। क्या किया कसूर जो हुई है जेल, मुझको तो मिलती नहीं बेल, तुमने समझा इसको खेल, खेल तुम्हारा ये निराला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला। सुना आस खुला आसमान है मेरा घर, काट दिए क्यों मेरे पर, बन गए तुम हो कैसे नर, नर भी कैसा निराला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला। लड्डू मिर्ची नहीं तुम्हारे खाए, ना ही मुझको अमरूद है भाए, मेरे आशियाने की याद सताए, मेरा आशियाना बड़ा निराला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला। नहीं पिंजरे में मुझको रहना, इतना दुख नहीं मुझको सहना, आज़ादी है मेरा गहना, गहना मेरा बड़ा निराला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला। खोल दो पिंजरा मैं उड़ जाऊं, पूरे अपने पंख फैलाऊं, खुशी खुशी मैं टैं टैं गाऊं, गाना मेरा बड़ा निराला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला, क्यों मुझको पिंजरे में डाला। ये पंक्ति अभी Iqbal Kaur ji government model Sanskrit primary school गुल गोला के द्वारा तैयार की गई हैं, जिसका शीर्षक है स्किल पासबुक। स्किल पासबुक है बड़े काम की, बातें छिपी हैं इसमें ज्ञान की, समझ है किसी अध्यापक अनुभव की, खींचती हैं जो सबका ध्यान, आसान हुआ अध्यापक का काम। हर स्किल पर अब अब अध्यापक जाए, बच्चों को वह पूरा समझाए, कमज़ोर को जिससे बच्चा पाए, उसी पर अब करना काम, आसान हुआ अध्यापक का काम। नहीं केवल किताबों से पढ़ाना, अपना ज्ञान भी है आजमाना, इसी से आगे बढ़ते जाना, ज्ञान को समझे सुबह और शाम, आसान हुआ अध्यापक का काम। नहीं सिलेबस बच्चों पर बोझ, अगर पढ़े वो आसपास को रोज़, स्किल पासबुक में है इसकी खोज, इसी बात को लिया है जान, आसान हुआ अध्यापक का काम। कक्षा दो तीन जो अध्यापक पढ़ाए, स्किल पासबुक उसके काम है आए, एक दक्षता में वो ज्ञान बढ़ाए, उससे बड़े न उसका काम, आसान हुआ अध्यापक का काम। शिक्षक संदर्शिका बनी सहायक, वातावरण बना है इसका गायक, बच्चे बने हैं इसके लायक, स्कूल बना है मेरा धाम, आसान हुआ अध्यापक का काम। सबकी तरफ से धन्यवाद उनका, पूरा किया है जो सपना सबका, सोच रहे थे ये सब कब का, शिक्षा बनी हुई बनी नई पहचान, आसान हुआ अध्यापक का काम, आसान हुआ अध्यापक का काम।
संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा ध्यान है, तो घर बैठे अब सीखना भी आसान है और सिखाना भी आसान है। गणित और अंग्रेजी को घोल दो एक खेल की जुबानी, रहस्य कहानियों में घोल दो, पक्की समझ है बनानी। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है।
जोड़ घटाओ गुणा भाग मूर्त करो पार्ट्स तो लगाए दिमाग, हैबिट्स कलर्स एनिमल्स बर्ड्स शुरू करो विद फोनिक वर्ड्स। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा ध्यान है। राज्य पुस्तकों के सभी पाठ संपर्क स्मार्टशाला से आपके हाथ। खोलो ये ऐप पाठ के संग तो बताएगी पढ़ाने का सही ढंग। गतिविधियाँ कराओ, वर्कशीट भरवाओ, व्हाट्सएप पर फिर वही वीडियो दिखाओ, दीदी के सवाल से करो मूल्यांकन, पहेली पूछो और देखो परिवर्तन। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है। पाठ को मज़ेदार और प्रभावी बनाना है ज़रूरी, अटल समझ और मजबूत पकड़ वरना है अधूरी। शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाना है और हर बच्चे को ज़िंदगी में सफल बनाना है। संपर्क स्मार्टशाला है तो सब आसान है, सही क्रम और सही ढंग पर पूरा पूरा ध्यान है।
ये पंक्तियाँ भी जितेंद्र कुमार जी, राजकीय प्राइमरी पाठशाला, प्राथमिक पाठशाला शिमला के द्वारा तैयार की गई हैं, जिसका शीर्षक है सप्ताह के दिन याद कराने वाली कविता। सोमवार को नानी आई, खील पतासे लाई थी। मंगलवार को गए शहर में मिलकर पार्टी बनाई थी। बुधवार को करतब देखे, शहर में सर्कस आई थी। वीरवार को खेले नानी संग, सबको मस्ती छाई थी। शुक्रवार को मनाया जन्मदिन, चॉकलेट टॉफी खाई थी। शनिवार को नानी जाने लगी जब सबकी आंखें भर आई थी। रविवार था छुट्टी का दिन, सबने खुशी मनाई थी। सोमवार को नानी आई, खील पतासे लाई थी। ये पंक्तियाँ जितेंद्र कुमार जी, जेबीटी राजकीय प्राइमरी पाठशाला शिमला के द्वारा तैयार की गई हैं। चलो शुरू करते हैं। आओ तुमको सुनाऊं कहानी, दादी ने बताई बात सयानी। जल्दी उठो करो प्रणाम, मात पिता का बनो अभिमान। फिर जल्दी से करो स्नान, पहनो वर्दी बने पहचान। खाली पेट न जाना है, कुछ ना कुछ तो खाना है। अपना बस्ता करो तैयार, गुरुजनों का पाओ प्यार। ध्यान लगाकर करो पढ़ाई, दादी ने ये बात बताई। समय पर अपना काम करो, जग में अपना नाम करो, दादी ने बात बताई सयानी। दादी ने बात बताई बात सयानी। ये बालगीत कलावती जी राजकीय प्राइमरी स्कूल डोडखेड़ी से हैं, उनके द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है मौसम। मौसम और त्योहारों की जानकारी के माध्यम से इसमें बताया गया है। मौसम सर्दी का जब आए, संग नया साल 26 जनवरी भी लाए। लाता मकर संक्रांति का त्यौहार, रेवड़ी गच्चक मूंगफली की बहार। मौसम गर्मी का जब आए, संग पसीना खूब नहाए, हम खुशियाँ खूब मनाएं, जब संग छुट्टियाँ गर्मी की लाए। जब गर्मी से हो बेहाल, तब बारिश की आए बौछार, संग लाए माँ की कोतली, झूला झूलने की बहार। जब महीना फरवरी का आए, संग बसंत पंचमी को लाए, हर तरफ हरियाली छाए, पीला रंग सरसों पे छाए। ये बाल गीत कविता जी जीपीएस खनौदा के द्वारा लिखी गई हैं। लो आ गया फलों का ठेला, चीकू पपीता बेर और केला, संतरा मौसमी अनार खाओ, जूस बनाकर भी पी जाओ। अमरूद कीवी और लीची खाओ, खाकर अपनी सेहत बनाओ, केला आम पपीता खाओ या दूध डालकर सेक बनाओ। फलों का रोज राजा होता आम, सबके मन को भाता आम, रोज एक सेब खाना, डॉक्टर के पास नहीं पड़ेगा जाना। तरबूज और खरबूजा गर्मी में भाए, पानी की कमी भी दूर भगाए, कभी फल खाओ चाट बनाकर, बर्थडे मनाओ फ्रूट केक बनाकर। ये पंक्तियाँ या ये बाल गीत कविता जी के द्वारा तैयार किया गया है, जीपीएस खनौदा से हैं। आओ प्यारे बच्चे आओ, स्मार्टफोन को छोड़कर आओ, वीडियो गेम कर रोक कर आओ, टीवी को भी बंद कर आओ। मिलकर खेलेंगे सब खेल, दोस्तों के संग होगा मेल, लंबी एक बनाओ रेल, उछल कूद कर खेलो खेल। फ़ोन टीवी की आदत छोड़ो, वीडियो गेम भी खेलना छोड़ो, उछलो कूदो खूब दौड़ो, स्वस्थ जीवन से नाता जोड़ो। बाल गीत भी कविता जी के द्वारा तैयार किया गया है, जो कि जीपीएस खनौदा में है। जंक फूड क्यों खाएं हम, बीमारियां क्यों बुलाएं हम, पौष्टिक भोजन खाएं हम, सेहत खूब बनाएं हम। बर्गर पिज़्ज़ा खाने से अच्छा फल और सब्जी खाएं हम, केक पेस्ट्री खाना छोड़कर सादा भोजन खाएं हम। कुरकुरे चिप्स सब छोड़ छाड़ कर घर का खाना खाएं हम, अच्छा खाएं बुद्धि बढ़ाएं, शरीर भी तंदुरुस्त बनाएं हम। कोल्ड ड्रिंक भी पीना छोड़ो, फास्ट फूड की आदत छोड़ो, जंक फूड से मुंह मोड़कर स्वस्थ जीवन से नाता जोड़ो। बाल गीत भी कविता जी के द्वारा तैयार किया गया, जो कि जीपीएस खनौदा से हैं। आज का काम कल पर मत टालो, जो करना है आज कर डालो, अपने तुम कुछ नियम बनाओ, जीवन में अनुशासन अपनाओ। सत्कर्मों की आदत डालो, समय पाबंदी भी अपना लो। जो लेना है खुलकर मांगो, चोरी करके कभी न भागो। जो भी बोलो पहले लो तोल, हमेशा बोलो मीठे बोल। झूठ तुम कभी मत बोलो, हर हाल में सच ही बोलो। सदा बड़ों की करो तुम सेवा, सेवा से मिलता है मेवा। बड़ों को झुककर शीश नवाओ, इनकी लाख दुआएं पाओ। अच्छी बातों को अपनाओ, जग में अपना नाम कमाओ। ये पंक्तियाँ कृष्ण कुमार जी Government girls model Sanskrit primary school Rajound के द्वारा लिखी गई हैं, जिसका शीर्षक है पेड़ों की गाथा। पेड़ हमारे सबसे न्यारे, हमको लगते कितने प्यारे। पेड़ों की कीमत तुम जानो, पेड़ों को यूं ना मत काटो। वर्षा लाते घटा घनघोर, चारों ओर करते हरियाली। पेड़ हमारे सबसे न्यारे, हमको लगते कितने प्यारे। मन को यूं हर्षाने वाले, जीवन को बचाने वाले, सुख समृद्धि देने वाले, मन हमारे बसने वाले, पेड़ हमारे सबसे न्यारे, हमको लगते कितने प्यारे। जड़ी बूटियां देने वाले, रोगों को भगाने वाले, हमने मन में ये है ठानी, हमने पेड़ लगाने हैं, पेड़ हमारे सबसे न्यारे, हमको लगते कितने प्यारे। ये पंक्तियाँ Nishan ji Singh ji P R T G M S P S Bhunna से है, उनके द्वारा लिखी गई हैं, जिसका शीर्षक है मैंने स्कूल में सीखा। आज मैंने स्कूल में जाना सीखा। स्कूल जाते ही सबसे पहले आई हिंदी की बारी, जिसमें मैंने ऐसे अनार और राष्ट्र प्यार सीखा। फिर आई गणित की बारी, जिसमें मैंने एक से सौ और एक हज़ार सीखा। आखिर में आई अंग्रेजी की बारी, जिसमें मैंने ए से एप्पल और संडे मंडे सात दिनों के वार को सीखा। यह है बालगीत Preeti Devi, government girls model senior Sanskrit primary school Serda के द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है अक्षर जोड़। आओ बच्चे खेले खेल, बन जाए शब्दों से मेल, सीखेंगे हम शब्द बनाना, चल जाए अपनी भी रेल। कै को मिलाएं लै के साथ, बन जाएगा शब्द वो कल। जैसे लै को मिलाएंगे, मिलेगा पीने वाला जल। सैसे और आ सा साफ रहो, काटो अपने लंबे नेल, आओ बच्चों खेलें खेल। घ और र मिलाकर हम बनाएंगे अपना प्यारा घर। जय और ग मिलाकर साथ ही ठंडे पानी का तू जग भर। मैं और आ माफ करो, आ गई अपनी भी ये टेल, आओ बच्चों खेलें खेल। फ और ल मिलाकर खाएं मीठे मीठे ताजे फल। न और ल मिलेगा तो बंद रखो पानी का नल। प और आ पास है, हम होंगे कभी नहीं फेल, आओ बच्चों खेलें खेल, आओ बच्चों खेलें खेल। ये पंक्तियाँ Radha Rani ji J B T government girl model Sanskrit primary school Faral के द्वारा लिखी गई हैं, जिसका शीर्षक है विद्या प्रवेश आओ स्कूल चलें।
आओ चले स्कूल ओ साथी, आओ चले स्कूल, आलस भगाओ दूर हो साथी, आओ चले स्कूल। अब ना करना कोई बहाना, स्कूल में दाखला ज़रूर कराना, अज्ञान एक है एक शूल ओ साथी, आओ स्कूल चल, चले स्कूल। जो शिक्षा से वंचित रह जाते, जीवन का वह आनंद न पाते, विद्या जीवन का मूल ओ साथी, आओ चले स्कूल। अब ना कोई रोकने पाए, राह में जो भी बाधा आए, कर दो चकना चूर ओ साथी, आओ चले स्कूल, आओ चले स्कूल ओ साथी, आओ चले स्कूल। ये बाल गीत रामफल जी राजकीय प्राइमरी पाठशाला प्योदा के द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है भालू आया भालू आया। बच्चों को जानकारी देना, तुकबंदी और रंगों की जानकारी इसके माध्यम से। भालू आया भालू आया, कितना प्यारा भालू आया, संग मदारी उसके आया, काला काला भालू आया। सब बच्चों को पास बुलाया, खूब नाच कर खेल दिखाया, सबको खूब हंसाने आया, भालू आया भालू आया। सब बच्चों ने शोर मचाया, खेल खेल में ठेला चलाया, ठेला चलाकर खेला खाया, भालू आया भालू आया। यह है बाल गीत सुनीता सिंगला जी, जो कि गवर्नमेंट मॉडल संस्कृत प्राइमरी स्कूल गुना गुल्ला में है, उनके द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है प्यारे बच्चों अच्छे बच्चों। प्यारे बच्चों अच्छे बच्चों, तुम स्कूल में आते हो, लिखना पढ़ना सीखते हो, नैतिक मूल्य अपनाते हो, कक्षा में बैठे बैठे ही देश विदेश घूम आते हो, तरह तरह की जानकारी हासिल तुम कर लेते हो। प्यारे बच्चों अच्छे बच्चों, कक्षा में होली दिवाली ईद क्रिसमस मिलकर तुम मनाते हो, कक्षा में नए नए दोस्त बनाने बनाते हो। हर राष्ट्रीय पर्व पर झंडा शान से तुम लहराते हो, नदी भी तुम पार कर लेते, आसमान की उड़ान भी भर आते हो। प्यारे बच्चों अच्छे बच्चों, कक्षा में है तरह तरह के बच्चे, सारे ही हैं मन के सच्चे, कभी रोते हंसते कभी है लड़ते झगड़ते, पर मिलकर रहना है सीख जाते, विभिन्न मुकाबलों में है भाग लेते, कभी जीतते कभी है हारते, रोज़ स्कूल आते रहो, नई ऊंचाइयाँ पाते रहो, प्यारे बच्चों अच्छे बच्चों। ये बाल गीत भी सविता सिंगला जी, जो कि government model Sanskrit primary school Gula में है, उनके द्वारा तैयार किया गया है, जिसका शीर्षक है पढ़ने पढ़ाने के नए तरीके। पढ़ने का तरीका बदल रहा, पढ़ाने का तरीका बदल रहा, हाजिरी roll number yes ma'am yes sir, अब no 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 no. Roll number एक जी जम्मू कश्मीर श्रीनगर, रोल नंबर दो जी Haryana Chandigarh, yes yes yes. पढ़ने का तरीका बदल रहा, पढ़ाने का तरीका बदल रहा। बच्चों अपने नाम का अर्थ बताओ। अभिषेक जी तिलक है, खुशी जी प्रसन्नता है, प्रिंस जी राजकुमार है, वेरी गुड वेरी गुड। पढ़ने का तरीका बदल रहा है, पढ़ाने का तरीका बदल रहा है। सर्कल है लड्डू, स्क्वायर है बर्फ़ी, ट्रायंगल है समोसा, डायमंड है काजू कतली, शेप्स बना लो बच्चों, स्वीट्स खा लो बच्चों, यम्मी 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 यम्मी।